कि हलो फ्रेंज वेल्कम पुए चानल सटीजर की ग्लास इसतरगे संटेंस अक्सर आपने बोला हुगा जैसे अंजाने में मुझसे गल्टी होगी अंजाने में मैंने उसको कुछ बोल दिया फिर इस तरह के संटेंस को इंग्लिज़ में कैसे बोलतें आईए इसके रूल को दो adverb का इसमाल किया आता है unknowingly या unintentionally आप दोने में इसके सी एक adverb का इसमाल करके sentence को बना सकते हैं आईए इसके rule को समझते हैं सबसे पहले आपको main sentence को लिखना है इसके बाद आप unknowingly या फिर unintentionally का इसमाल कर सकते हैं आईए कुछ examples देते हैं ताकि और अच्छे से clear हो जाए अंजाने में आपको गाली दिया he abused you unknowingly कुछ लोग अंजाने में ही गलती कर देते हैं some people make mistakes unknowingly अंजाने में आज मैंने उसको पीट दिया I beat him today unknowingly तुमने अंजाने में गलती नहीं की थी you didn't make a mistake unknowingly क्या मुझते अंजाने में गलती हो गए थी did I make a mistake unknowingly एक sentence आपके लिए जिसका reply को इसी वीडियो के comment section करना उसने अंजाने में अपना गर बेच दिया कि उम्मीदें अब आपको अच्छे से क्लियर हो गया होगा वीडियो पसंद आया हो तो like कीजिए share कीजिए और चैनल पर पहली बारे तो subscribe कीजिए हमारे में लुकाब फिर भी एकने टोपी के साथ